डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 3 का हिंदी बुक है, Ch 9 है और इस चैप्टर का नाम है ShahidKiChita। तो यह एक बहुत ही मार्मिक कहानी है, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। रामायण सिंह सन 1942 के अगस्त आंदोलन में शामिल हो गए थे। अंग्रेजों भारत छोड़ो के नारे के साथ जुलूस सोनपुर स्टेशन पर पहुंच गया था। लग रहा था कि जुलूस के नारों से स्टेशन कांप रहा है। तो यहाँ पे एक व्यक्ति का नाम दिया हुआ है नारायण सिंह, जो कि 1942 के अगस्त क्रांति, अगस्त क्रांति भी कहा जाता है और भारत छोड़ो आंदोलन, अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन भी कहा जाता है। तो यह सोनपुर स्टेशन जगह दिया हुआ है, वहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा होके वहाँ नारे लगा रहे थे, अंग्रेजों भारत छोड़ो। तो ये बहुत ही बुलंद नारा था और बहुत तेज़ी से लोग लगा रहे थे। तो स्टेशन ऐसा लग रहा था कि जैसे कांप रहा है आवाज़ से, इतना तेज़ आवाज़ था। उसी समय अंग्रेज सिपाही आ गए। जुलूस की ओर से अंग्रेजों भारत छोड़ो के नारे के स्वर तेज हो गए। जब उन लोगों ने, हिंदुस्तानियों ने जब देखा कि अंग्रेज लोग आ गए तो और ज़ोर से वे नारा लगाने लगे। अंग्रेजों ने जवाब में गोलियां बरसा दी। स्टेशन पर, स्टेशन का प्लेटफॉर्म खून से रंग गया। तो आम बात थी उस समय, अक्सर ही वे गोलियां चला दिया करते थे हिंदुस्तानियों पे, और वैसा ही हुआ। जब उन लोगों ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा सुना तो उन लोगों से बर्दाश्त नहीं हुआ और उन लोगों ने गोलियां चला दी हिंदुस्तानियों पे। रामायण सिंह बाल बाल बच गए थे। बाद में गांव वालों के सहयोग से वे गिरफ्तारी से भी बच गए, पर वे जहां तहां छिप रहे थे। इसी हालत में उनके दोनों लड़के भरत सिंह और लखन सिंह सेना में भर्ती हो गए। उन्होंने मना किया था, पर वे घर की हालत को देखकर सेना में पहुंच गए। दादी रोक नहीं सकी। अब जो है उस समय अंग्रेज हमारे देश को गुलाम किए हुए थे, तो ऐसी स्थिति में रामायण सिंह नहीं चाहते थे कि उनके दोनों बेटे सेना में भर्ती हो जाए, क्योंकि उससे क्या होगा कि अंग्रेजी सरकार का गुलामी करना पड़ेगा। तो इसीलिए वे नहीं चाहते थे, लेकिन घर की स्थिति अच्छी नहीं थी और इसीलिए वे लोग सेना में भर्ती हो गए। तो उनकी दादी भी उन्हें रोकी नहीं, क्योंकि हालात ठीक नहीं थे। अब आगे यहाँ पे दिया हुआ है, अंग्रेज़ों की बर्बरता हमेशा ही जारी था। 5 वर्षों के बाद ही भारत स्वतंत्र हो गया। अंग्रेज़ों को भारत छोड़कर जाना पड़ा। सर्वत्र स्वाधीनता और स्वतंत्रता का उत्सव मनाया जा रहा था। तो आज़ादी के 5 वर्ष पहले की ये कहानी है। तो उस तरह से रामायण सिंह के साथ यह घटना घटा और 5 वर्ष बाद हमारा देश आज़ाद हो गया और सभी जगह स्वतंत्रता की, आज़ादी की उत्सव मनाया जाने लगा। अपने गांव में रामायण सिंह ने ही स्वतंत्र भारत का झंडा फहराया।
गांव सन 1942 के आंदोलन के समय हुए अंग्रेज़ों के अत्याचार को भूल गया। तो जब कोई मेहनत का फल मिल जाता है, अचीवमेंट मिल जाता है, तो लोग उसके दरमियान कितने संघर्ष करने पड़े, कितने कष्ट झेलने पड़े, उसको थोड़े समय के लिए लोग भूल जाते हैं। स्वतंत्रता के उत्सव में मग्न हो गए सभी लोग, जो है स्वतंत्रता का उत्सव मनाने लगे, उसी में लगे रहे। पर रामायण सिंह ने बताया कि अंग्रेज़ों और मुस्लिम लीग ने मिलकर ऐसा दबाव बनाया कि अपना भारत देश दो टुकड़ों में बंट गया। तो इस तरह से उस समय अंग्रेज लोग मुस्लिम लोगों को इस तरह से माइंडसेट कर दिए, इस तरह से भड़का दिए कि उन लोग एक अलग देश मांगने पर उतावला हो गए और अंततः हमारा देश दो टुकड़ों में बंट गया। पश्चिम भारत का बड़ा टुकड़ा पाकिस्तान बन गया, हिंदुस्तान का ही टुकड़ा पाकिस्तान बन गया, भारत से अलग हो गया। यह दुख का विषय हो गया। सीमा प्रांत बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब का बड़ा हिस्सा कटकर पाकिस्तान में चला गया। आज़ादी के लिए हमने संघर्ष किया, पर मुस्लिम लीग ने दंगा उपद्रव द्वारा देश को बांट दिया। उन लोगों ने देश की एकता को नहीं समझ पाए और अंग्रेज़ों की बातों पे चले गए। इसीलिए देश की बंटवारा के लिए बहुत सारे दंगे उपद्रव करने लगे और अंततः देश के टुकड़े करके रहे। जब देश का नया मानचित्र आया तो भारत का पश्चिम भाग हरे रंग में दिखाई दिया। पूर्व तरफ भी बंगाल का बड़ा भाग पाकिस्तान के रूप में हरे रंग में दिखाई पड़ा। तो उस समय बांग्लादेश को पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था और ये तो पाकिस्तान बने गया। तो बांग्लादेश बहुत पहले ही 1905 ईस्वी में हिंदुस्तान से अलग हो चुका था। रामायण सिंह बूढ़े हो गए। भरत सिंह और लखन सिंह एक बार छुट्टी में आकर पिताजी माताजी से मिल लेते, प्यार पा लेते, आशीर्वाद लेकर दोनों सेना में पहुंच जाते। तो इस तरह से जब कोई फौज में भर्ती हो जाता है तो उसको ज़्यादा छुट्टियां नहीं मिलता है और अपने परिवार से, अपने माता-पिता से मिलने के लिए समय दिया जाता है। फिर उन लोग घर में थोड़े समय बिताकर फिर वापस अपने ड्यूटी पे चले जाते हैं। तो उन लोग भी कुछ वैसा ही कर रहे थे, लेकिन यहाँ घटना क्या घटा, सन उन्नीस सौ बासठ में पड़ोसी देश चीन ने अपने देश के पूर्व उत्तर भारत पर आक्रमण कर दिया। पहले तो मित्र बना, नेहरू जी ने उसे अपना सच्चा मित्र समझा, पर उसने धोखे से हमला कर दिया। भरत सिंह और लखन सिंह दोनों को तेजपुर के मोर्चे पर जाना पड़ा। उधर भीषण युद्ध हो रहा था, पर रक्षा का प्रबंध दुर्बल था। उस समय हमारा देश आज़ाद हुए अधिक दिन नहीं हुआ था, जिसके कारण हमारे पास उतनी ज़्यादा शक्ति नहीं थी। हम लोग अपनी गरीबी से उबर नहीं पाए थे और वैसे स्थिति में हमारा पड़ोसी देश चीन हमारे ऊपर अचानक से धोखे से हमला कर देता है। सबसे पहले तो वो मित्र बनने का नाटक करता है और फिर अचानक से हमला कर देता है।
वैसी स्थिति में हमारे पास ज़्यादा हथियार नहीं थे और चीनी सैनिकों की संख्या अधिक थी। वे पूरी तरह तैयार थे। भारतीय सेना को पीछे हटना पड़ रहा था। मतलब हम लोग इतने सशक्त नहीं हुए थे कि उनसे मुकाबला अच्छी तरह से कर पाए, लेकिन फिर भी भारतीय सैनिक अपने जान भले गंवा देते हैं, लेकिन अंतिम समय तक वो लड़ते रहते हैं। यही भारतीय सैनिक का खासियत है। इस युद्ध में लखन सिंह घायल हो गया। भरत सिंह का मन रोने रोने को हो गया। उसने घायल छोटे भाई को देखकर मन ही मन भगवान से प्रार्थना की। अब वहाँ पे ऐसा स्थिति रहता है, कब कौन मारा जाएगा कहा नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी अगर अपना कोई रिलेशन है, अपना ही कोई परिवार का है, तो वहाँ पे भावुक होना स्वाभाविक है। तो वैसा ही स्थिति कुछ हुआ भरत सिंह के साथ। उसके छोटे भाई को चोट लग गया, वहाँ पे कुछ गोलियाँ लग गया, तो वह घायल हो गया। तो वहाँ सैनिकों में सिर्फ लड़ना ही नहीं रहता है, सैनिक को अगर किसी को चोट लग जाता है तो आपको उसको बचाना भी है। तो इस तरह से वो उसको सैनिक अस्पताल में लखन की चिकित्सा होने लगी, तो उसको सैनिक अस्पताल वहाँ पे रहता है, वहाँ पे उसको भर्ती करा दिया गया। बाद में उसे कलकत्ता भेज दिया गया। तो कलकत्ता भेज दिया गया उसको, क्योंकि वहाँ पे वो ठीक नहीं हो पा रहा था। पर वहाँ भी लखन सिंह बचाया नहीं जा सका। भरत सिंह को जानकारी मिली, वह आंसू बहाकर रह गया। तो ऐसी स्थिति में कुछ किया नहीं जा सकता। अंततः उसकी, वह शहीद हो जाता है। गांव में शहीद लखन सिंह का शव लाया गया। सारे गांव ने अपने नौजवान शहीद को नमन किया, पर रामायण सिंह का रोम रोम रो रहा था। शहीद की माँ बेहोश हो रही थी। वैसे सारा गांव उस शहीद को नमन कर रहा था, उसके शहादत को नमन कर रहा था, लेकिन रामायण सिंह रोम रोम उसका रो रहा था और उसकी माँ तो बिल्कुल बेहोश हो जा रही थी। उधर भारत की सीमा पर युद्ध बंद हो रहा था, इधर गंडक तट पर ShahidKiChita जल रही थी। रामायण सिंह ने कहा, लोकमान्य तिलक, महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई, पर देश बंट गया। कितने महान लोग, सभी लोग जो है आज़ादी की लड़ाई लड़े, लेकिन एक जगह उनकी हार हो जाती है कि देश को बंटने से बचा नहीं सके। चीन से लड़ाई में अपने नौजवान शहीद हुए, पर भारत युद्ध में जीत नहीं सका। देश का एक हिस्सा चीन के अधिकार में चला गया। ऐसा क्यों हो रहा है? लगा कि इन प्रश्नों के जवाब नहीं है, केवल आग की लपटें हैं। जब ShahidKiChita जल रही थी तो उसके मन में इस तरह की बातें उठ रहा था रामायण सिंह के मन में कि इतने महान लोगों के द्वारा आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई, लेकिन फिर भी हमारा देश बंटने से नहीं रह पाया और इतने सारे नौजवान, हिंदुस्तानी नौजवान शहीद हुए, लेकिन भारत की जीत नहीं हो सकी और बहुत बड़ा हिस्सा चीन के अधिकार में चला गया। ऐसा क्यों हो रहा है? उसके मन में इस तरह का सवाल उठ रहा है, लेकिन उसका कोई भी जवाब नहीं था। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं क्या दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है वर्ड्स दिया हुआ है, जिसे पढ़कर याद करना है। शब्दार्थ सर्वत्र, सब जगह, इस तरह से कई सारे वर्ड्स दिए हुए हैं। और विलोम शब्द दिया हुआ है, जिसे विपरीतार्थक शब्द कहा जाता है या उल्टा शब्द कहा जाता है। और आगे क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित का लिंग निर्णय करें। तो यहाँ पे बतलाना है कि इसमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। ये हो गया। तो इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप पॉज करके इसको लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, खाली स्थानों को भरें। तो यहाँ पे खाली जगहों को भरना है, जैसे कि जुलूस जुलूस के नारों से स्टेशन कांप रहा था, इस तरह का भरत सिंह और लखन सिंह सेना में भर्ती हो गए। तो यहाँ पे आपको इसका आंसर स्क्रीन पे मिल रहा होगा, आप वहाँ से इसका आंसर लिख सकते हैं। और इसमें भरने वाला झ तक दिया हुआ है। और क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, तो इसका क्वेश्चन जो दिया हुआ है, रामायण सिंह किस आंदोलन में शामिल हुए थे? तो भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हुए थे। तो इसका सटीक आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। और स्टेशन का प्लेटफॉर्म किसके खून से रंग गया? तो जुलूस में शामिल हिंदुस्तानियों के खून से रंग गया। इसका आंसर आपको स्क्रीन पे मिल रहा होगा। रामायण सिंह ने क्या बताया? रामायण सिंह ने बतलाया कि अंग्रेज और मुस्लिम लीग के प्रयास से हमारा देश टुकड़े में बट गया। इस तरह से कुछ बतलाया है, तो आंसर जो है आपको स्क्रीन पे मिल रहा होगा। भारत का पश्चिम भाग किस नाम से जाना गया? तो भारत का पश्चिम भाग पाकिस्तान के नाम से जाना गया। हमारे देश पर किसने धोखे से हमला कर दिया? तो हमारे देश पर चीन ने धोखे से हमला कर दिया। सारे गांव ने अपने नौजवान शहीद को क्या किया? सारे गांव ने अपने नौजवान शहीद को नमन किया। इस तरह से आपको आंसर मिल गया होगा, आप वहां से स्क्रीन को पॉज करके लिख सकते हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोग को हमारे वीडियो से हेल्प मिलता है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।